नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel India education hub में। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कट ऑफ लिस्ट के बारे में। जैसा कि दोस्तों आपको पता है, ALLAHABAD UNIVERSITY में अभी हर दिन नए अपडेट आ रहे हैं। कट ऑफ लिस्ट आपकी जो है जारी की जा रही है पोर्टल पर। तो मेरा नाम है दीपशिखा और चलिए स्टार्ट करते हैं। आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं बीएससी मैथ की काउंसलिंग के बारे में कि आपकी काउंसलिंग किस डेट को है और डॉक्यूमेंट अपलोड किस डेट को करना है, फीस सबमिशन की लास्ट डेडलाइन क्या है। इन सभी डेट का आपको ध्यान रखना है क्योंकि इसके ही अंदर आपको अपना डॉक्यूमेंट अपलोड करना होता है और जो है आपकी फ़ीस जमा करनी होती है। अगर आप फ़ीस जमा करने में देर कर देते हैं तो आपका एडमिशन नहीं माना जाएगा। तो काउंसलिंग में इन सभी चीज़ों का आपको ध्यान रखना है और INDIA EDUCATION HUB आपको लगातार अपडेट देता रहता है ALLAHABAD UNIVERSITY से रिलेटेड। यहाँ पर हम आपको दोस्तों बीएचयू, लखनऊ यूनिवर्सिटी और भी जितनी अन्य यूनिवर्सिटी हैं उनसे भी रिलेटेड अपडेट देते रहते हैं। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे ALLAHABAD UNIVERSITY के बारे में। तो यहाँ पर जो प्रेस नोट जारी है इसमें जो लिखा हुआ है वो हम पढ़ लेते हैं कि the online counselling at admission of University of Allahabad and admission 2020 is going on. The next cut off of BSc math admission is per the table number. तो यहाँ पर टेबल आप देख सकते हैं कि डेट है आपकी 29, इस दिन आपकी काउंसलिंग होगी और यहाँ पर कैटेगरी वाइज आपकी कट ऑफ दे दी गई है कि 153 और इससे अधिक प्राप्त छात्र मतलब ओबीसी कैटेगरी में आपकी काउंसलिंग 29 को होगी। 123 और उससे अधिक अंक अगर आपने प्राप्त किया है और आप एससी कैटेगरी से तो आपकी काउंसलिंग आपकी 29 को है, आप उस दिन करा सकते हैं। उसके बाद 150 और उससे अब अगर आप ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपकी काउंसलिंग 29 को है। तो अगर आप इनमें से किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं और आपने इतने अंक प्राप्त किए हैं तो आपकी काउंसलिंग 29 को होगी, ठीक है। उसके बाद चॉइस फिलिंग और डॉक्यूमेंट अपलोड के लिए पूरा एक दिन आपको दिया जाता है, मतलब सुबह 8 से 4 बजे के मध्य। और ये जो है दिनांक 29 है, मतलब इस दिन ही आपको जो है अपने चॉइस फिलिंग करनी है और डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं। INDIA EDUCATION HUB पे कई वीडियो बनाई गई हैं एयू से संबंधित, जैसे कि आपको डॉक्यूमेंट कैसे अपलोड करने हैं, कौन-कौन से इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट लगेंगे काउंसलिंग में, इन सभी के बारे में वीडियो बनाई गई है। तो इससे जानकारी अगर आप प्राप्त करना चाहते हैं तो आप प्लेलिस्ट से जाकर उसे देख सकते हैं। आगे बात करते हैं सीट अलॉटमेंट की, तो वो आपको एक दिन बाद पता चलेगा कि आपको सीट अलॉट हुई है या नहीं, आपको ये चेक करना पड़ेगा। तो चेक करने के लिए ऊपर यहाँ पर पोर्टल का वो दिया हुआ है लिंक, आप इसे जाकर डायरेक्ट चेक कर सकते हैं, W W dot A all Duniya dot A C dot in. और भी जो है ए यू प्रवेश 2020, इससे भी जाकर आप अपना वेबसाइट पर जाकर चेक कर सकते हो। तो ये स्टेटस आपको हमेशा चेक करते रहना है कि आपको सीट अलॉट हुई है कि नहीं, ठीक है। तो 9 बजे से 10 बजे के मध्य आपको ये पता चल जाएगा मंडे को। अब बात कर लेते हैं फीस सबमिशन के। अगर आपको सीट, आ, दे दी गई है और आप फीस जमा करना चाहते हैं और एडमिशन लेना चाहते हैं तो आपको फीस जमा करनी होगी। फीस जमा करने की डेडलाइन है 10 से लेकर 4 बजे के बीच।
तो ये भी आपको मंडे को ही करना है, तो इस चीज़ का ध्यान दीजिएगा कि आप फ़ीस टाइम पर जमा कर दें। Friends, India education hub entrance exam की तैयारी करने वाले स्टूडेंट्स के लिए लेकर आया है super 100 batch. अगर आप एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं, आपके कोई दोस्त एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं, तो आप हमारे super 100 batch से जुड़ सकते हैं। इस बैच में आपको online classes, recorded classes, PDF notes ये सभी अवेलेबल होंगे। उसके बाद मॉक टेस्ट और भी जितने टेस्ट होते हैं वो सभी हम आपको अवेलेबल कराएंगे और एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी करवाएंगे। इस बार अगर आप एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं और क्रैक करना चाहते हैं तो हमारे इस super 100 batch से जुड़ सकते हैं। इन सभी की जानकारी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी गई है, वहाँ से जाकर आप अधिक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो इससे आप ज़रूर जुड़िए और अपने दोस्तों को भी ये सूचना साझा करिए। ये वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा हमारे चैनल को। धन्यवाद वीडियो को पूरा देखने के लिए।